हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल हरियाणा कुंजी पर। आज हम करने जा रहे हैं सिंधु घाटी सभ्यता के मोस्ट इम्पोर्टेंट 40 क्वेश्चन। हम शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन रहेगा, सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में यहाँ पर आएगा बुनियादी जानकारी किसके द्वारा दी गई थी। तो ऑप्शन रहेंगे Charles Masson, Sir John Marshall, Alexander Cunningham और दयाराम साहनी। आंसर प्रेडिक्ट कीजिए। आंसर रहेगा चार्ल्स मैसन। चार्ल्स मैसन द्वारा 1826 में सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बुनियादी जानकारी इकट्ठा की गई थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता की खुदाई किसके नेतृत्व में की गई? ऑप्शन रहेंगे Sir John Marshall, Alexander Cunningham, William Burton, Charles Masson. Predict कीजिए। आंसर रहेगा Sir John Marshall. Sir John Marshall के नेतृत्व में 1921 में सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों की खुदाई की गई। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेटिव ऑफ जर्नीज किसकी पत्रिका है? ऑप्शन रहेंगे Sir John Marshall, Charles Masson, Dayaram Sahni, Rakhaldas Banerjee. Native of Journeys Charles John Marshall की पत्रिका है और 1826 में जब उनके द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों के बारे में बुनियादी जानकारी इकट्ठा की गई तो उन्होंने नेटिव ऑफ जर्नीज नामक जो पत्रिका है इसमें अपनी उन बुनियादी जानकारी को डाल दिया गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता स्थल हड़प्पा की खोज किसने की? तो सिंधु घाटी ऑप्शन रहेंगे Dayaram Sahni, Rakhaldas Banerjee, Sir John Marshall, Alexander Cunningham. Answer रहेगा दयाराम साहनी। दयाराम साहनी जी के द्वारा 1921 में सिंधु घाटी सभ्यता स्थल हड़प्पा की खोज की गई। यह हड़प्पा मोंटगमरी पाकिस्तान में, अर्थात जो है पंजाब प्रांत पाकिस्तान में स्थित है। यह रावी नदी के किनारे स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है और इसी के नाम पे सिंधु घाटी सभ्यता स्थल यह पहला खोजा गया स्थल था। इसके नाम पे हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। यह रावी नदी के किनारे स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता स्थल मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? ऑप्शन रहेंगे Sir John Marshall, Alexander Fleming, William Burton और रखालदास बनर्जी। आंसर रहेगा रखालदास बनर्जी। रखालदास बनर्जी के द्वारा 1922 में सिंधु घाटी सभ्यता स्थल मोहनजोदड़ो की खोज की गई, जो कि सिंधु नदी के किनारे स्थित है।
और ये सिंध प्रांत पाकिस्तान में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया सबसे बड़ा स्थल भी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है, जो हमने अभी जाना, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है मोहनजोदड़ो। बात करते हैं हड़प्पा की। हड़प्पा हमने जान लिया, मोंटगमरी पाकिस्तान में स्थित है, पंजाब प्रांत पाकिस्तान में, रावी नदी के किनारे। चन्हुदड़ो, चन्हुदड़ो ये भी सिंध प्रांत पाकिस्तान में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है, जो कि सिंधु नदी के किनारे ही स्थित है। लोथल, लोथल गुजरात में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है, भोगवा नदी के किनारे स्थित है और जलीय मार्ग के द्वारा व्यापार का प्रमुख केंद्र भी रहा है यह। यहाँ से चावल की साक्ष्य भी प्राप्त हुई हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया पहला स्थल है। ऑप्शन रहेंगे मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, लोथल, कालीबंगा। आंसर है, खोजा गया पहला स्थल था हड़प्पा, इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सिंधु घाटी सभ्यता का सी चौदह कार्बन पद्धति द्वारा बताया गया कालक्रम है। ऑप्शन रहेंगे 1500 से 600 बीसी, 3500 से 2700 बीसी, 2300 से 1750 बीसी और 2750 से 2350 बीसी। इसमें बीसी का मतलब होता है before the birth of Jesus Christ, यानी कि जीसस क्रिस्ट के जन्म से पहले। तो आंसर रहेगा 2300 से 1750 बीसी। इस बीसी का, इस कालक्रम का टीपी अग्रवाल के द्वारा भी समर्थन किया गया है। टीपी अग्रवाल ने इनका समर्थन किया है। अगर आपसे पूछा जाता है टीपी अग्रवाल के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का कालक्रम क्या है, तो आपका आंसर रहेगा 2300 से 1750 बीसी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेशी मतानुसार सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे। सिंधु घाटी सभ्यता को दो मतों में बांटा गया है, एक है विदेशी विदेशी मत के अनुसार, एक है स्थानीय मत है, एक है स्थानीय मत। तो जो विदेशी मत है उसका समर्थन किया है चाइल्ड, डी डी कोसंबी, व्हीलर और जॉन मार्शल जैसे लोगों ने, जिनका मानना है कि वे सुमेरियन थे। जबकि स्थानीय मत का समर्थन करने वाले हैं अपने रखालदास बनर्जी, जो कि मोहनजोदड़ो के खोजकर्ता हैं, और टी एन रामचंद्र और लक्ष्मण नारायण स्वरूप। और लक्ष्मण लक्ष्मण स्वरूप पुसालकर और टी एन अग्रवाल का मानना है कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो संस्थापक थे वे आर्य थे, जबकि दयाराम जबकि रखालदास बनर्जी का मानना है कि वे द्रविड़ थे। अगला क्वेश्चन यही है कि रखालदास बनर्जी के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे तो वे द्रविड़ थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता कैसी सभ्यता थी? सिंधु घाटी सभ्यता शांतिप्रिय सभ्यता थी। ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि वहाँ से खुदाई के दौरान कोई भी अस्त्र शस्त्र प्राप्त नहीं हुए, जिससे माना गया है कि वह लड़ाई दंगे से दूर थे, इसलिए वह एक शांतिप्रिय सभ्यता थी। वह एक आद्य ऐतिहासिक सभ्यता भी थी क्योंकि उसे, उसकी जो लिपि थी वो भावचित्रात्मक थी, जिसे अभी तक पढ़ा भी नहीं गया है। तो जिनको हम पढ़ नहीं पाते हैं, प्राप्त हैं, तो हम उन्हें आद्य ऐतिहासिक काल में रख देते हैं। कांस्ययुगीन सभ्यता थी, अब तक लोहे का विकास नहीं हुआ था। लोहे का विकास वैदिक काल में आके हुआ, उसके बाद में एक बड़ी क्रांति आती है, वो हम आगे जानेंगे। तो इसका आंसर रहेगा उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता विस्तृत सभ्यता थी, ऐसा क्यों कहा गया है? ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि मिस्र की सभ्यता जो कि नील नदी के किनारे बसी थी और मेसोपोटामिया की सभ्यता, अगर दोनों सभ्यताओं को मिला भी दिया जाए तो वह सिंधु घाटी सभ्यता से बारह गुना छोटी थी, इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को एक विस्तृत सभ्यता कहा गया है। नगरीय सभ्यता थी, यह एक बहुत बड़ी नगरीय सभ्यता थी। आपको ऐसा तो डीप में पढ़ने पर ही जानने को मिलेगा कि वह नगरीय सभ्यता कैसे थी, ऑप्शन में नहीं पता चलेगा। यह व्यापार प्रधान सभ्यता थी, सिंधु घाटी सभ्यता व्यापार प्रधान सभ्यता भी थी। इसमें व्यापार वस्तु विनिमय के द्वारा होता था, मुद्रा का प्रचलन अभी तक नहीं हुआ था, जो कि छठी शताब्दी में ईस्वी पूर्व आपको देखने मिलेगा। छठी शताब्दी बीसी में आपको देखने मिलेगा मुद्रा का प्रचलन। अभी तक वस्तु विनिमय के द्वारा व्यापार होता था और सिंधु घाटी सभ्यता व्यापार प्रधान सभ्यता ही थी। तो इसका आंसर रहेगा उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल किस देश में नहीं खोजी गई हैं? ऑप्शन रहेंगे भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, अफगानिस्तान। आंसर रहेगा श्रीलंका। भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के नौ सौ नौ सौ से ज़्यादा ही सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल खोजे गए हैं, बहुत ज़्यादा खोजे गए, नौ सौ से ज़्यादा। और पाकिस्तान की बात करें तो साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा ही खोजे गए हैं सिंधु घाटी सभ्यता स्थल। जबकि अफगानिस्तान की बात करें तो सिर्फ दो ही सिंधु घाटी सभ्यता स्थल खोजे गए हैं। एक का नाम है मुंडी काक और दूसरा का नाम है सोतुबोई। दो सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है जो कि अफगानिस्तान में खोजे गए हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तरी स्थल किस नदी के किनारे स्थित है? तो सिंधु घाटी सभ्यता के जमा उत्तरी उत्तरी स्थल को अलग किया गया, जमा दक्षिणी स्थित स्थल है, एक पूर्वी स्थित स्थल है, एक पश्चिमी स्थित स्थल है। यहाँ पर पूछा गया है सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तरी स्थल। उत्तरी स्थल है मांदा, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है और यह चिनाब नदी के किनारे स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है। ठीक है, हम बाकी सभ्यता स्थलों के बारे में भी जान लेते हैं। चिनाब नदी के किनारे सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पश्चिमी जो स्थल है वो है सुतकांगेडोर, जो कि बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित है और दासक नदी के किनारे स्थित है। और सबसे जो सिंधु घाटी सभ्यता का पूर्वी स्थल है, सबसे पूर्वी स्थल वह है वह है आलमगीरपुर, जो कि उत्तर प्रदेश में हिंडन नदी के किनारे स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणी स्थल जो कि है दाइमाबाद महाराष्ट्र में स्थित है और यह गोदावरी नदी के किनारे स्थित स्थल है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, अफगानिस्तान में खोजा गया सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है। तो हमें पता है सिंधु घाटी सभ्यता स्थलों में अफगानिस्तान में सिर्फ दो ही स्थल खोजे गए हैं, जिसमें एक मुंडी काक है और एक सोत्तुबोई है। तो इसका आंसर रहेगा ए और बी दोनों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता स्थल हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। तो बहुत से गलतियां होती हैं बच्चों से, उनका मानना है कि यह सिंधु घाटी सिंधु घाटी सभ्यता हड़प्पा सभ्यता है, इसलिए वह सोचते हैं कि हड़प्पा जो है सिंधु नदी के किनारे स्थित है, लेकिन ऐसा नहीं है। हड़प्पा सब हड़प्पा जो सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है यह रावी नदी के किनारे स्थित है और मोहनजोदड़ो जो दूसरा खोजा गया सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है वह सिंधु नदी के किनारे स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता स्थल कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा पाकिस्तान में। पाकिस्तान की सिंध प्रांत में स्थित है ये। ठीक है, सिंध प्रांत में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है जो कि सिंधु नदी के किनारे ही स्थित है। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि भारत में सिंधु घाटी सभ्यता स्थल का सबसे बड़ा स्थल है। तो भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी है, जो कि हिसार डिस्ट्रिक्ट में हरियाणा में स्थित है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें बनावली है, ये बनावली फतेहाबाद हरियाणा में स्थित है, दाइमाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन है। ऑप्शन है लोथल, कालीबंगा, सूतकोतदा, बनावली, रोपड़। आंसर रहेगा लोथल। लोथल सिंधु घाटी सभ्यता का एक पतन है जो कि जलीय मार्ग के द्वारा व्यापार का प्रमुख केंद्र भी रहा है। यहाँ से अग्निकुंड चावल के प्रमाण भी प्राप्त हुए हैं और यह भोगवा नदी के किनारे स्थित है, भोगवा नदी के किनारे स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से मिट्टी के हल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता स्थल के मिट्टी के साक्ष्य प्राप्त हुए, मिट्टी के खिलौने के हल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन है राखीगढ़ी, लोथल, मोहनजोदड़ो, बनावली। <clears throat> आंसर रहेगा बनावली। बनावली फतेहाबाद, फतेहाबाद हरियाणा में स्थित है और यहाँ से मिट्टी के हल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। मिट्टी के हल के साक्ष्य, खिलौना है जो कि एक है, उसके साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, कौन सा एकमात्र सिंधु घाटी सभ्यता स्थल तीन भागों में विभाजित किया गया है? इसका ऑप्शन रहेंगे लोथल, धोलावीरा, मोहनजोदड़ो और चन्हुदड़ो। आंसर रहेगा धोलावीरा। धोलावीरा ऐसा एकमात्र सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है जो कि तीन भागों में विभाजित पाया गया है। माना गया है कि वैसे तो सिंधु घाटी सभ्यता के सभी स्थलों को दो भागों में विभाजित किया गया है। एक ऊपरी भाग होता था जिसे दुर्ग कहा गया है जो कि अमीर वर्ग के लिए, और निचला भाग जो कि गरीब वर्ग के लिए था। ऊपरी भाग जो अमीर वर्ग के लिए उसकी जगह इसमें तीन भाग पाए गए हैं। तीसरे भाग को माना गया है कि वो व्यापारी वर्ग के लिए था, माना गया है ये, ठीक है। और ये सिंधु घाटी सभ्यता स्थल धोलावीरा, धोलावीरा स्थित है गुजरात में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है और यहाँ से लकड़ी की नालियाँ भी प्राप्त हुई हैं जो कि सुव्यवस्थित पानी निकासी की प्रणाली को दर्शाती हैं। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता की ईंटों का स्वरूप था। तो सिंधु घाटी सभ्यता स्थल की ईंटों का जो स्वरूप था तीन अनुपात दो अनुपात एक का था, चार अनुपात दो अनुपात एक का था, दो अनुपात दो अनुपात दो का था, या फिर एक अनुपात दो अनुपात चार का था। तो सिंधु घाटी सभ्यता की जो ईंटें भी थी वो भी एक व्यवस्थित ढंग से बनाई गई थी, जो कि अनुपात था चार अनुपात दो अनुपात एक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकमात्र सिंधु घाटी सभ्यता स्थल कौन सा है जिसमें घरों के दरवाजे जो है गलियों में न खुलकर मुख्य मार्ग में खुलते थे। बाकी सभी सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों पर जो दरवाजे थे वह मुख्य सड़क की ओर नहीं खुलते थे, बल्कि छोटी छोटी गलियों में खुलते थे ताकि धूल, ज़्यादा धूल कण जो है उनके घरों में ना आए। लेकिन एक एकमात्र ऐसा शहर कौन सा है जिसमें ऐसा नहीं था? ऑप्शन रहेंगे राखीगढ़ी, बनावली, कालीबंगा, लोथल। आंसर रहेगा लोथल। लोथल सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र ऐसा स्थल है जिसके दरवाजे अपोजिट साइड खुलते थे और लोथल ही एक मात्र ऐसा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है जहाँ पर तीन युगल समाधियां भी पाई गई हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, किस एकमात्र सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से सुव्यवस्थित पानी निकासी हेतु लकड़ी की नालियां पाई गई हैं? ऑप्शन रहेंगे धोलावीरा, रोपड़, रंगपुर, सुतकांगेडोर। आंसर रहेगा धोलावीरा। लकड़ी की नालियां सुव्यवस्थित पानी निकासी हेतु, जो कि हमने ऊपर जाना। लोथल स्थित है गुजरात में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है।
धोलावीरा जो है गुजरात में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है और यह लूनी नदी के किनारे स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है, लूनी नदी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आर सैंतीस कब्रिस्तान कब्रिस्तान और श्रमिक आवास किस सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन रहेंगे लोथल, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा। आंसर रहेगा हड़प्पा। आर सैंतीस कब्रिस्तान का मतलब है कब्रिस्तान जहाँ पर दफनाने का प्रमाण मिला है, तो हम कह सकते हैं हड़प्पा से ही सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है जिसे दफनाने का प्रमाण मिला है, आर सैंतीस कब्रिस्तान प्राप्त हुआ है और श्रमिक आवास भी यहीं से प्राप्त हुए हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर जो कालीबंगा है ये स्थित है हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, राजस्थान में। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस प्रकार रहेगा कि तीन युगल समाधियाँ किस सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से प्राप्त हुई हैं? हमने अभी ऊपर देखा था कि तीन युगल समाधियाँ एकमात्र सिंधु घाटी सभ्यता स्थल लोथल से प्राप्त हुई हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है भूकंप के प्रमाण किस सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो भूकंप के प्रमाण एकमात्र सिंधु घाटी सभ्यता स्थल जो है जिसे प्राप्त है, जिसका नाम है कालीबंगा। कालीबंगा ऐसा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है जिससे भूकंप के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। कालीबंगा हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में स्थित है। भोगवा नदी के किनारे यह स्थित है, भोगवा नदी के किनारे है स्थित सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है। यहाँ से कालीबंगा का अर्थ है काले रंग की चूड़ियाँ, काले रंग की चूड़ियाँ। और यह यहाँ से जूते हुए खेत का साक्ष्य भी प्राप्त हुआ है। जूते हुए खेत का साक्ष्य, जूते हुए खेत से मतलब है कि खेतों में खूड काट रखे हैं, खूड निकाले हुए हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कलश सावधान का प्रमाण। कलश सावधान का अर्थ है कि मृत व्यक्ति के शरीर के अवशेषों को एक कलश यानी कि एक घड़े या फिर एक ऐसे ही प्रकार के बर्तन में डालकर उसे मिट्टी में दबा दिया जाता था। तो यह किस सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से प्राप्त हुई हैं? ऑप्शन रहेंगे कालीबंगा, सूतकोदा, काली बंगा फिर से आ गया और रोजदी। तो इसका आंसर रहेगा सूतकोदा। सूतकोदा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल गुजरात के कच्छ में स्थित है, गुजरात में स्थित है, कच्छ में, कच्छ में स्थित है। और यह सिंधु घाटी सभ्यता स्थल सरस्वती नदी के किनारे बताया गया है, सरस्वती नदी के किनारे स्थित है बताया गया है। और इसके साथ साथ यहाँ पर तराजू भी मिले हैं, तराजू के अवशेष भी मिले हैं, आप कह सकते हैं, मतलब पुरातात्विक पुरातात्विक स्रोत मिला है तराजू का भी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्नेस्ट मैके और जॉन मार्शल के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण था। तो पूछ लिया जाता है अर्नेस्ट मैके के अनुसार क्या था, चाइल्ड एवं व्हीलर के अनुसार क्या था और फेयर सर्विसेज के अनुसार क्या था। तो जान लेते हैं।
अर्नेस्ट मैके और जॉन मार्शल के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण था बाढ़। बाढ़ आने से सिंधु घाटी सभ्यता की जो है पतन हो गया था। लेकिन चाइल्ड एवं व्हीलर के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण था विदेशी आक्रमण और फेयर सर्विसेज के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण था परिस्थिति असंतुलन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शवों को जलाने का प्रमाण किस सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से प्राप्त हुआ है? तो वहाँ पर हमने देखा था दफनाने का प्रमाण, दफनाने यानी कि आर सैंतीस कब्रिस्तान प्राप्त हुआ था, कहाँ से? हड़प्पा से। और यहाँ पर कहा गया कि जलाने का, तो मोहनजोदड़ो से हमें सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है जिससे हमें शवों को जलाने का प्रमाण प्राप्त हुआ है और हड़प्पा से हमें शवों को दफनाने का प्रमाण प्राप्त हुआ है। इसलिए हड़प्पा सभ्यता है जो है इसे हमें जलाने और दफनाने दोनों प्रकार के प्रमाण प्राप्त होते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन हंटर ने मोहनजोदड़ो के शासन को कैसा माना है? ऑप्शन रहेंगे राजतंत्रात्मक, लोकतंत्रात्मक और जनतंत्रात्मक। तो हंटर ने माना है कि जो मोहनजोदड़ो का शासन था वो लोकतंत्रात्मक था, लोकतंत्रात्मक था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विकट के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी। ऑप्शन रहेंगे मोहनजोदड़ो हड़प्पा, कालीबंगा लोथल, लोथल हड़प्पा, मोहनजोदड़ो चन्हुदड़ो। आंसर रहेगा मोहनजोदड़ो हड़प्पा। तो विकट के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा जो राजधानी बताई गई है वो मोहनजोदड़ो हड़प्पा है। ऐसा पेपरों में पूछा गया है और डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा सिंधु घाटी सभ्यता स्थलों से किस प्रमाण नहीं प्राप्त हुए हैं, किसके प्रमाण नहीं प्राप्त हुए हैं? तो ये कृषि से जुड़े हुए स्रोत हैं। तो बात कर लेते हैं कृषि से। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो हैं जुताई, बुआई और सिंचाई सभी से परिचित थे। वहाँ पर गेहूं के, जौ के, गेहूं, जौ, मटर और कपास, इन सभी फसलों के प्रमाण पाए गए हैं और वे इनसे परिचित थे। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो हैं वे गन्ना और गन्ना और रागी से परिचित नहीं थे। तो इसका आंसर रहेगा ए प्लस सी, ये बोथ ए और सी, गन्ने और रागी से परिचित नहीं थे। तो वे जुताई, बुआई और सिंचाई से परिचित थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में सबसे प्रिय पशु था। वे गाय और घोड़ा इससे परिचित थे, कुबड़ वाले सांड से भी परिचित थे। सबसे प्रिय पशु जो था उनका कुबड़ वाला सांड था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों द्वारा लाजवर्त निर्यात किया जाता था। ऑप्शन रहेंगे मेसोपोटामिया से, राजस्थान से, ईरान से और अफगानिस्तान से। आंसर रहेगा मेसोपोटामिया से। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो है वे चांदी को भी निर्यात करते थे, चांदी निर्यात किया जाता था उनके द्वारा।
अफ़गानिस्तान और ईरान से, ठीक है, और उनके द्वारा निर्यात किया जाता था तांबा तांबा निर्यात किया जाता था राजस्थान से राजस्थान से। उनके द्वारा टीन भी निर्यात किया जाता था, टीन उनके द्वारा अफ़गानिस्तान से निर्यात किया जाता था और उनके द्वारा जो लाजवर्द है यह निर्यात किया जाता था मेसोपोटामिया से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से उर्वरा देवी की प्रतिमा प्राप्त हुई है या फिर मूर्ति प्राप्त हुई है, उर्वरा देवी की मूर्ति। तो ऑप्शन रहेंगे हड़प्पा, लोथल, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा। आंसर रहेगा हड़प्पा। हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल से उर्वरा देवी की प्रतिमा प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो से भी हमें मातृ देवी की मूर्ति और इसके साथ साथ में कांस्य मूर्ति भी प्राप्त हुई है और इसके साथ साथ में एक श्रृंगी पशु की, श्रृंगी पशु की जो है मुद्राएं प्राप्त हुई हैं जिनके ऊपर श्रृंगी पशु अंकित है और उसके साथ साथ में पुरोहित मूर्ति भी हमें प्राप्त हुई है। ये सब हमें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। तो इसी के साथ में हमारा आज का चालीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।